हाई फ्रेंट्स वेलकम टू टूटर हब मैं भरत्तेवारी आपका करेंट अफेस का टीचर और आज हम करेंट अफेस डिसकस करने वाले हैं 12th and 13th and 14th चैन के असल में क्या हुआ कि हमारा थोड़ा करेंट अफेस थोड़ा डेले हो गया है हमने आज तीन दिन का करेंट अफेस एक साथ कंपाइल करके डाला है हमारे पास करेंट अफेस करेंट न्यूज अनलिसिस में हम आज देखने वाले हैं बहुत सारे कोशन्स और हमारे पास सोर्सेज हैं दाहिंदू, P.I.B., R.S.T.V. अगर आप लोगों को मेरा वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो आप मेरा टेलिग्राम लिंक सर्च कर सकते हैं और टेलिग्राम लिंक पर जाकर आप मेरी PDF और वीडियोस टाउनलोड कर सकते हैं तो चलिए देर ना करते हुए हम आगे बढ़ते हैं करेक्शन याद रखिएगा ये 12, 13 और 14 का है जैनवरी का करेंट अफेर्स तो अब आपको 15 और 16 का मिलेगा अगले दो दिन बाद तो चलिए पहला कोशन है आज का हाल ही में इंटरनेट शट डाउन के उपर एक कोशन बना हुआ है कि इंटरनेट शट डाउन इन कश्मीर जो हुआ था वो under which circumstances right to access to internet is a fundamental right मतलब internet की पहुँच कैसे एक fundamental right है और किन परिस्थितियों में तो याद रखिएगा कि Supreme Court recently एक plea सुन रहा है इस समय और उसने एक judgment बोला है कि internet as a medium is used to exercise other fundamental right मतलब internet के माध्यम से other fundamental rights के exercise किया जाता है इसलिए ये act करता है as a medium medium कैसे act कर रहा है freedom of speech and expression on internet freedom of trade and commerce on internet और आपको पता है ये दोनों ही article किस में है article 19 A and article 19 G article 19 A बोलता है freedom of speech and expression जिसके लिए internet एक essential requirement आज बन चुका है social media पर काफी लोग अपना expression या speech को जाहिर करते हैं और ये तो जानते ही हैं सब लोग की trade and commerce के लिए internet कितना important है तो याद रखिए गए इन में से कौन सा कुछ answer सही होगा options B under article 19 A and 19 G इसकी history याद रखेगा 2017 में central government ने impose किया था internet shutdown in Kashmir क्या बोलकर impose किया था public emergency पब्लिक emergency को कहकर इन्होंने impose कर दिया गया था तो central government जो है जितने भी ये power internet shutdown की जो power है कहां से drive करती है ये तीन act है जिनसे ये power drive करती है information act 2000 telegraph act 1885 and section 144 of CRPC याद रखेगा इन तीनों acts जो है वो internet shutdown से related है तो अगर paper में कोई question आता है तो आप तीनों act mind में याद रखिएगा India shares largest border with Bangladesh with exactly in kilometers India को जो सबसे largest border है वो Bangladesh के साथ share करता है और exactly वो कितने kilometer का है option A 3323 km option B 4096 km option C 4096.7 km option D 1500 15400 km तो यह exactly border share करता है 4096.7 km यह recently क्यों न्यूज में है क्योंकि recently government of India ने एक Ireland की एक company है जिनको एक pilot project दिया है कि वो बताएं कि कितनी cost पड़ेगी हमें कि हम new fencing wire जो बंगलादिस water पर लगाना चाहरे हैं उसको illegal immigrants को रोपने के लिए तो यह एक issue बनने वाला है आगे चलके और देखते हैं अब यह issue कैसे NRC के बाद यह issue कैसे सांथ होने वाला है तो चलिए next question पर जाते हैं Where the headquarters of Ram Krishna Mission founded by Swami Vivekanand Ram Krishna Mission जो है वो Swami Vivekanand ने found किया था और इसके headquarters कहां है A. Kochi, B. Wysak, C. Belur Math, D. Humpy तो इसके headquarters हैं Belur Math में याद रखिएगा Belur Math एक जगे का नाम ही यह वो वाला math नहीं है यह math एक जगे का नाम है अच्छा, Swami Vivekanand ने Ram Krishna Mission का जो headquarters है वो 1st May 1897 को Belur Math में establish किया था Ram Krishna Movement और Vedant Movement यह दो spiritual movement हैं जो कि इस Mission के अंडर रन किये गए थे और Swami Ram Krishna Paramhans जिनके नाम पर यह पूरा Mission रखा गया वो गुरू है Swami Vivekanand जी के तो यह भी याद याद रखिएगा Next question हमारा The birth anniversary of Swami Vivekanand The great youth icon is celebrated on 11th January, 12th January, 13th January, 14th January तो यह celebrated की जाती है 12th January का और याद रखिए मैं कुछ points बताने वाला हूँ Swami Vivekanand जी की बारे में Swami Vivekanand जी की Chicago Conference बहुत जादा famous है तो इसकी date आप याद रख लिएगा कि इसकी date क्या है दूसरा Swami Vivekanand जी का नाम पूछा जाता है तो Swami Vivekanand जी का नाम है Narind Nath Dutta तो Narind Nath Dutta इनका original नाम था बाद में इनको Swami Vivekanand जी का नाम दिया गया था चलिए next question की तरफ Which marine fish is declared extant internationally? कौन सी marine fish recently extant हो चुकी है और इसको international journal of science एक publications है जिसने declare कर दिया है कि यह अब extant हो चुकी है तो option A गैंगेटिक डॉल्फिन option B चाइनीज पैडल फिश option C ब्लू वेल्स option D नन तो याद रखिएगा यह इसका नाम है चाइनीज पैडल शिप पैडल फिश तो चाइनीज पैडल फिश जो है वो अब extant हो चुकी है और इसकी इमेज जो है वो कुछ इस तरीके से दिखती है याद रखिएगा इसका scientifically नेम है पैसी पूरुस ग्लैडियस तो यह इसका scientific नेम है इस नेम से question आ सकता है यह नाम पूछ लिया जा सकता है पेड़ में अच्छा चाइनीज पैडल से पहले से ही लिस्टिट थी IUCN की रेड लिस्ट में यह एक fresh water fish है और Yangtze river जो है चाइना की वो इसका घर हुआ करता था कभी और यह देख पा रहे हैं आप किस तरीके की यह fish दिखती थी यह करीवन 6 से 7 मीटर लंबी तक यह fish हुआ करती थी 23rd National Youth Festival NYF 2020 12th January to 16th January is held at कहां held हुए हैं तो यह held हुए हैं लखनाओ में यह लखनाओ में held हुए हैं फर्स्ट National Youth Festival जो है वो 1995 में और्गनाइस्ट किया गया था इस वार की थीम थी हमारी Fit Youth Fit India याद रखिएगा थीम पूची जाती है Fit Youth Fit India इंडियन साइबर क्राइम कॉर्डिनेशन सेंटर I4C का हैड़क्वाटर कहां पर है न्यू डेली, बैंगलूर, पूने, चन्दिगर तो इसका हैड़क्वाटर है न्यू डेली में और यह अभी रिसेंटली डेवलप की गई है हमारी यूनियन होम मिनिस्टर दोरा न्यू डेली में और इसका काम क्या होगा जितने भी साइवर क्राइम से लेटेड जितने भी जो टाक्स फोर्से से उनमें कॉडिनेशन बनाना और इसके लिए नई रिसेर्च और नए तरीके के इनोवेशन को भी प्रिवेंट करना चलिए नेक्स्ट कुश्चन which year declared as international year of indigenous language by UN कौन से साल को indigenous language of international year declare किया गया UN के द्वारा तो A. 2017 B. 1992 C. 1975 D. 2019 तो हर साल UN किसी एक year को UN designated करता है कोई एक internationally specialization से तो इस साल 2019 का year indigenous language के लिए designated किया गया है और इसका option है answer 2019 याद रखेगा 1992 का year बहुत important year था इसे year of Rio Earth बोला जाता है यह 2019 का जो अभी recently जो year यह indigenous language का जो UN year माना है इसमें एक बहुत important बात बताईए कि इंडिया नेपाल की एक C की language है जो की अब extent हो जाएगी अगर उसको promote नहीं किया गया तो सिर्फ अकेला 700 speakers बचे हैं उसके पूरे world wide chromite, bauxite and dolomite are which type of ore? यह किस प्रकार के ore है? तो यह सारे के सारे iron ore है यह कौन से ore है? iron ore है याद रखेगा chromite, bauxite and dolomite union steel minister inaugurated करते हैं steel hub इन्होंने recently inaugurated किया है steel hub 5 states को मिला कर कौन-कौन से states है? Odisha, Jarkhand, Chhattisgarh, West Bengal और Andhra Pradesh 80% जो हमारी country का iron ore reserve है वो इन ही states में है इन ही eastern states में है अच्छा यह एक rank भी याद रखेगा इंडिया इस समय second largest producer है crude steel production का पूरे world में और इसकी capacity क्या है? देखिए world में अभी समय total capacity जो है वो 1808 millions metric ton यानि MMT है जिस में से China सबसे number 1 पे है 928 million metric tons और इंडिया आप देख पा रहे है second position पे 106.5 तो चाइना और इंडिया का कोई comparison नहीं है इस मामले में चाइना भूत आगे है और आगे ही नहीं जाए मुझे लगता है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा आगे है तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और ये European Union क्योंकि एक organization है वो कोई country नहीं है इसलिए उसको नहीं include किया गया अच्छा रिसेंटली ये सारा announcement करते समय जो हमारे स्टील मिनिस्टर थे जो यूनियन प्रोडक्शन के लिए तो उन्होंने 12 साइट्स को extend करने के लिए बोला है और बोला है कि हम अपनी capacity जो है वो बढ़ा कर 165 million metric ton करने के लिए प्रियास करेंगे 2020-2021 तक तो ये कुछ 12 साइट्स हैं ये map पे जरूर देखिएगा कलिंगा नगर अंकुल रोरकिला जारसू गुड़ा ये चारों के चारों उडिसा में है उसके बाद नगर नर भिलाई राइपूर ये तीनों 36 गड़ में है जमसेदपूर भोकारो ये दोनों जारखंड में है दुरगापूर कोलकता ये दोनों वेस्ट पेंगॉल में है और वाइजएक अकेला अंद्रप्रदेश में है तो ये कुछ map पे आप माक कर लीजेगा एक वार तो आपको या फिर map पे एक वार अटलस खोल कर देख लीजेगा तो ताकि आपको पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा विच स्टेट लेगस्लेटेव असेंबली अडॉप्टेट अ न्यू लोगो ऑन 9 जैनवरी 9 जैनवरी को कौन सी स्टेट लेगस्लेटेव असेंबली ने अपना एक नया लोगो अडॉप्ट किया है उत्तर प्रदेश, तमिल नाडू, मद्द प्रदेश, अरुनाचल प्रदेश तो इसका सही आंसर है अरुनाचल प्रदेश, आप्शन D और इसका लोगो कुछ इस तरीके से देखता है, ध्यान से देख लीजे ये वो नया लोगो है जिसको अडॉप्ट किया है अरुनाचल प्रदेश की राजधानी क्या है, इटा नगर तो ये याद रखिएगा, चलिए नेक्स्ट कुशन की तरफ आते हैं हाल ही में, JP State Government ने क्ोन सी सिटी में सहीत-आसफाक-Уल्ला खानός जोलाजिकल गार्डन बनाने का निड़ने लिया है तो इन विच सिटी, UP State Government is going to set up सहीत-आसफाक-Уल्ला खानो जोलाजिकल गार्डन आ, कानपुर, बी, इतावा, सी, गौरकपुर, डी, नौईडा याद रखिएगा इसको कहां बनाने जा रही है गोरकपुर में वर्ल्ड फ्यूचर एनरजी सम्मिट 2020 कहां हुई है अबुधावी में दुबई, पैरिस, नुई यॉक तो ये हुई है अबुधावी में इसकी थीम क्या थी इस साल की थीम थी, री थिंकिंग, ग्लोबल कंजप्शन, प्रोडक्शन, एंड इन्वेस्टमेंट अच्छा अब हम आजाते हैं कुछ डिटेल टॉपिक पर हाल ही में स्टेट एनरजी एफिसेंसी इंडेक 2019 लॉँच हुआ है इस इंडेक्स को हर सालाना कौन देता है Bureau of Energy Efficiency, BEE, जो की Government of India के अंडर काम करती है इन कोलाबरेशन विथ, किसके साथ मिलकर देती है Alliance for Energy Efficient Economy इसमें चार कैटिग्रीज है Frontrunner, Achiever, Contender और Aspirant जिसमें से Frontrunner आज तक अभी तक कोई भी अचीव नहीं कर पाया क्योंकि उसके लिए काफी सारे इंडिकेटर्स हैं जो अभी तक बहुत से स्टेट नहीं ले पाए इसमें टोटल मिलाके 36 स्टेट्स एंड यूनियन टेरिट्रीज जो हैं उनके उपर Energy Index तैयार किया जाता है इस साल हर्याना, केरला और करनाटिका टॉप परफॉर्मिंग स्टेट्स रहे अचीवर्स कैटिग्री में बलकि जहां तक मनीपूर, जमू एंड कश्मीर, जारकंड एंड राजिस्थान आर एट वर्स्ट इन दिस इंडेक्स, ये वर्स्ट का, हबसे बॉटम पर हम प्लेयर रहे हैं इस इंडेक्स में और अगर यूटीज में पूछा जाए, यूनियन टेरिट्रीज में किसने टॉप किया है, तो पूडू चैरी ने टॉप किया है अभी रिसेंटली एक और न्यूज आई है, H9N2 वाइरस क्या है, तो H9N2 वाइरस रिसेंटली नेशनल इंसिटूट ऑफ वाइरलोजी पूने ने डिस्कावर किया है, एक 17 मन्थ ओल्ड वाइ में, यह एर नहीं है, यहाँ पर मन्थ है, तो यह 17 मन्थ ओल्ड वाइ में, रिसेंटली नेशनल इंसिटूट ऑफ वाइरलोजी पूने ने इसको ढूडा है और यह बॉय जो है, वो मेल घट डिस्ट्रिक का महराष्ट में है, महराष्ट का है, अच्छा इस वाइरस के बारे में थोड़ा से जान लीजे, यह वाइरस क्या है, एक टाइप A कैटेगरी का वाइरस है, जो एवियन इंफ्लूएंजा वाइरस है, यह वाइरस नॉर्मली ट्रांस्मिٹ करता है, यूमें में चिक्षिकन के दोरा, तो जहां पर पॉलीट्री होती है, या पर पॉलीट्री, जो लोग पॉलीट्री में एनिवाल्व होते हैं, उन्हें मोशली ये वाइरस देखने के लिए मिल सकता है, यह एक पैंडमिक बन सकता है, आगे चलकर, इस लिए काफी seriously treat किया जा रहा है H9N2 वायरस जो है वो इंसानों में बहुत rarely पाया जाता है बट क्योंकि इसका transmission बहुत आसानी से हो सकता है air से dust से या फिर खाने या पीने से भी ये mostly ये वायरस किसमें मिलता है जंगली जो wild birds है उन में मिलता है ये जंगली पक्छियों में mostly देखने के लिए ये मिलता है अच्छा वायरस के आप जानने लेजी का कि आपने 다음 के बहुत बार टाइप्स कूंचे जाते हैं या टाइप वे अंसर पर लिखे देखे होते हैं तो वायरस स्के नॉर्मली चार टाइपस होते हैं जिसमें से ए और बी जो है वह यूमन कोitionally इंफेक्ट कर सकते हैं मगर D सिर्फ और सिर्फ अकेला केटल्स को इंफेक्ट करता है। तो ये कुछ इंफॉर्मिशन थी जो आपको जानना जरूरी थी। अच्छा, यहां मैंने कुछ वाइरसिस के नाम बताया हुए है। इनको याद रखेगा कि H1N1 जो है उसको स्पैनिश फ्लू भी बोला जाता है और इसको स्वाइन फ्लू भी बोला जाता है। हाला कि H2N2 जो है वो एशियन फ्लू के नाम से जाना जाता है। H3N2 होंग कॉंग फ्लू है, H5N1 बर्ड फ्लू है, H7N7 एक तरीका जोनाटिक पोटेंशल वाइरस है। जोनाटिक पोटेंशल वाइरस होते हैं जो की नॉर्मली जानवरों में पाए जाते हैं पर वो बैक्टेरिया या अधर और्गैनिजम द्वारा यूमन बोडी को इंफेक्ट कर सकते हैं। है, H1N1 एक एंडमिक वाइरस हैं जो यूमन और पिग दोनों में पाए जाता है, H1N2 और बाकी और यहां पर बहुत सारे नाम दी हुए हैं। अच्छा, जितने भी इंफ्लूएंजा वाइरस जो हैं वो इंफेक्ट होके यूमन में आते हैं। इसलिए इनको इंफ्लूएंजा वाइरस भी कहा जाता है। यह यूमन में नहीं पाए जाते हैं। मगर यूमन क्योंकि लाइफ स्टॉक रेरिंग में यानि पशुपालन में ज्यादा इंक्लूड रहता है। इसलिए कई बार यह वाइरस आउटब्रेक होते रहते हैं। हर साल विंटर में यूएसे में यह इस तरीके का वाइरस आउटब्रेक होता रहता है। जिसमें से H1N1 तो जरूर आउटब्रेक होता है। और हमारे यहां स्वाइन फ्लू के काफी कैसे देखे जाते हैं। वाइरस में बहुत सी स्ट्रेंड भी होती हैं जो कैटेगरी सब डिवाइड़िट करती हैं। इसके बारे में अगर आपको सर्च करना है तो आप गूगल पर जाके या फिर किसी हमारी नेशनल हेल्थ साइट की हेल्थ वेबसाइट डिपार्टमेंट के जापे वहां पर सर्च कर सकते हैं। तो थैंक्स फॉर वाचिंग प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब और हमारा अगर चैनल आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज इसको दूसरे लोगों को भी शेयर करें ताकि यह नॉलेज बाकी लोगों के पास भी पहुंच सकें। ओके